Assalam O Alekum, welcome back to my channel Kiran's Creativity. आज मैं लेकर आई हूँ रोल समोसों की पट्टियाँ घर पर बहुत ही आसान तरीके से बनाने का तरीका। सिर्फ दो कप मैदे से बनाएं ढेर सारी रोल समोसों की पट्टियाँ, जिसे आप अपने हिसाब से शेप देकर कटिंग कर सकते हैं और इसे आप पंद्रह बीस दिन तक फ्रिज में रख के स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं और इसकी रेसिपी आप लोगों से शेयर करते हैं। सबसे पहले हम दो कप मैदा लेकर उसे अच्छे से छान लेंगे और उसमें दो चम्मच हम नमक ऐड कर देंगे। और जिस तरह हम नॉर्मली आटा रोज़ गूंदते हैं रोटी के लिए, उसी तरह इसे गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। जब हमारा ये आटा अच्छे से गूंद जाएगा तो इसे हम सेट होने के लिए रूम टेम्परेचर पर रख देंगे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए। सबसे पहले हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे। नॉर्मली जो हम रोटी के लिए पेड़े बनाते हैं उसके हाफ साइज़ में हम पेड़े ले लेंगे और इसे नॉर्मली हम बेल लेंगे। अभी इसे पतला बेलने की ज़रूरत नहीं है, जब नेक्स्ट स्टेप होगा तो उसमें हम इसे बारीक और पतला बेलेंगे। खुश्क आटे से इसे डस्टिंग करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रोटी आगे जाके जब ये पतली होगी तो फिर बहुत ज़्यादा चिपकेगी, तो इसलिए इसे साथ-साथ डस्टिंग भी करें। अभी लास्ट पेड़ा भी हमने बेल लिया है और इसे भी हम रख देंगे साइड पे। अब हमारी मेन रेसिपी स्टार्ट हो रही है, तो उसके लिए सबसे पहले हम एक रोटी लेंगे और इसे किसी कुकिंग ऑयल या घी की मदद से ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। डस्टिंग करेंगे, फिर उसके बाद सेम साइज़ की रोटी ऊपर रख के दोबारा से वही स्टेप करेंगे ग्रीसिंग और डस्टिंग का। रोल समोसों की पट्टी बनाने के लिए ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है जिसे आप अच्छे से फॉलो कीजिएगा।
ये देखिए व्यूअर्स, ग्रीसिंग और डस्टिंग के बाद अब हम ये तीसरी रोटी ऊपर रख रहे हैं और इसी तरह तकरीबन हम यहाँ पर पांच रोटियाँ रखेंगे और उसे फिर बाद में बेल लेंगे। आप लोग यहाँ पर दो, पाँच या दस भी रख सकते हैं, जैसा आपको इजी लगता है आप वो प्रोसीजर कीजिएगा। देखिए व्यूअर्स, हमने ये पांचों रोटियाँ आपस में ग्रीस कर ली हैं। अब दोनों तरफ डस्ट लगाकर इसे हम बेल लेंगे। हल्के हाथ से बेलेंगे अभी भी हम इसे और ज़्यादा पतला नहीं करेंगे और इसकी गुलाई की भी टेंशन नहीं लेंगे क्योंकि इसे बाद में हमने कट ही करना है। तवे की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे और इसे हाई फ्लेम पर नहीं सेकेंगे।
दो बातों का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि फ्लेम बहुत लो हो और आप इसे हल्के हल्के हाथ से घुमाते रहें, सेकते रहें और जब ये ट्रांसपेरेंट होने लगे रोटी आपकी तो इसे पलट दें। इसे हमें पकाना नहीं है कम्प्लीटली, इसे हल्का हल्का ट्रांसपेरेंट येलोइश शेड इस पर आएगा तो इसे हम पलट देंगे। ये देखिए व्यूअर्स, एक साइड से बिल्कुल पक चुकी है। अब हम दूसरी साइड से पकाएंगे और साथ साथ इसे घुमाते रहेंगे।
और जब आपको लगे कि अंदर तक से सारी लेयर्स ट्रांसपेरेंट हो चुकी हैं तो इसे आप तवे पे से उतार लें। अब हम इसे चारों तरफ से कट करके स्क्वायर शेप में कटिंग कर लेंगे। इसके कॉर्नर्स जो आप काटेंगे ये वेस्ट मत कीजिएगा, ये पापड़ी वगैरह बनाने में बहुत काम आते हैं और बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। अब लास्ट में हम इसकी एक एक करके सारी लेयर्स को निकालेंगे और बहुत ही एहतियात से निकालनी है तमाम लेयर्स। रोटी को कटिंग करने के बाद इसकी लेयर्स जो हैं वो आराम से खुल जाती हैं, तो इसलिए आप जब भी इसे सेकें तो पहले इसे कटिंग करें, उसके बाद इसको सेपरेट करें। सो देखिए गाइस, फाइनली हमारी रोल समोसों की पट्टियाँ तैयार हो चुकी हैं। अगर आप लोगों को इन पट्टियों से रोल बनाने हैं तो ये परफेक्ट साइज़ है रोल बनाने के लिए। और अगर आपको समोसे बनाने हैं तो इसी शीट को तीन इक्वल साइज़ में कटिंग कर देंगे तो आपकी समोसों की पट्टियाँ तैयार हो जाएंगी। तो देखिए गाइस, माशाल्लाह दो कप मैदे से कितनी सारी रोल समोसों की पट्टियाँ तैयार हो चुकी हैं और आप इन्हें फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। रोल समोसों की फोल्डिंग का तरीका मैं पहले भी आप लोगों को सिखा चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा।
अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।